Vande Mataram students, today's our subject is maths. बच्चों, आज का हमारा सब्जेक्ट है मैथ्स और मैथ्स सब्जेक्ट में हमने chapter number three addition start किया और एडिशन में हमने पिक्चर एडिशन सीखा, यानी कि हमने पिक्चर की मदद से नंबर्स को ऐड करना सीखा। आज हम एडिशन की दूसरी ट्रिक देखने वाले हैं, वो कौन सी है चलो देखते हैं। एडिशन बाय काउंटिंग फॉरवर्ड। बच्चों, हमने फॉरवर्ड नंबर तो देखे थे, number one to ten forward number देखे थे, तो हम फॉरवर्ड काउंटिंग से एडिशन करना सीखेंगे। कैसे, चलो देखते हैं। यहाँ पर एक लड़का आपको दिखाई दे रहा है। यस, उसने क्या किया, उसने उसको एक क्वेश्चन पूछा, उसको क्वेश्चन पूछा कि फाइव प्लस टू कितने होते हैं। ये मत देखो अभी, यही क्वेश्चन देखो। Five plus two is equal to कितने होते हैं। तो वो लड़के ने क्या किया, वो लड़के ने अपने एक हैंड से, जो पहले वाले हैंड है उसमें इस, इस तरह से अपनी फाइव फिंगर्स अप की और फिर क्या किया, देखो फाइव नंबर है तो फाइव फिंगर अप की और दूसरे हैंड से दो फिंगर अप की, है ना। फिर वो सारी की सारी फिंगर उसने काउंट कर ली। ये एक ट्रिक हुआ। अभी दूसरा भी हम कर सकते हैं, कैसे, तो यहाँ पर हम पढ़ते हैं keep greater number that is five in mind, then count two more on finger. बच्चों, फाइव और टू में से बड़ा नंबर कौन सा है? बड़ा नंबर है फाइव। तो फाइव नंबर को हमें क्या करना है, हमारे माइंड में रखना है। फिर क्या करना है, फिर इस तरीके से नंबर टू है ना, नंबर टू देखो दूसरा वाला, पहले तो फाइव अपने माइंड पे रखो, फिर है ना टू फिंगर अप करो क्योंकि दूसरा नंबर टू है। यस, फिर फाइव को माइंड पे रखा, फिर क्या करते हैं, फाइव के बाद हम काउंटिंग करते हैं, फाइव के एग्जैक्टली बाद वाला नंबर है six, then seven, six and seven. यहाँ पर देखो किया हुआ है सिक्स सेवन, तो कितना हो गया बच्चों, सेवन हो गया। तो हम इस तरीके से करेंगे। हम क्या करेंगे, जो ग्रेटर नंबर है वो हमारे माइंड में रखेंगे, फिर जितना दूसरा वाला जो भी नंबर है फिंगर अपनी अप करेंगे, फिर उस तरीके से आज हम काउंटिंग करने वाले हैं। So let's start it. Okay, देखते हैं question. Add in mind and write the sum. Add in mind and write the sum. अभी क्या करना है, पहले हमें नंबर को अपने माइंड में सेट करना है, जैसे कि जो बड़ा नंबर होगा वो सबसे पहला देखते हैं फोर प्लस थ्री, तो फोर को हम माइंड में रखते हैं, फिर क्या करना है, थ्री फिंगर दिखानी है इस तरीके से, थ्री फिंगर, थ्री है दूसरा नंबर। चलो फोर के बाद काउंटिंग करते हैं, four five six and seven. कितना हुआ? सेवन हुआ। So write here number seven. तो इस तरीके से हम आगे का भी करते जाएंगे। ये साइड का देखो, four plus four, four plus four, दोनों सेम नंबर है तो एक काम करते हैं, फोर को माइंड में रखते हैं और फोर फिंगर अप करते हैं। Four five six seven eight, eight हुआ। So write here number eight. समझ में आया बच्चों? चलो आगे के भी उस तरीके से करते जाते हैं। Two plus six is equal to how many? Which number is bigger number? कौन सा नंबर बिगर नंबर है, कौन सा नंबर बड़ा है, टू या सिक्स? सिक्स बड़ा है। सो सिक्स को हम, सिक्स हम माइंड में रखेंगे, टू फिंगर अप करेंगे, सिक्स के बाद काउंटिंग करते हैं, सिक्स के बाद होता है seven and eight, seven eight. तो टोटल कितने हुए? Eight. So write here number eight. यहाँ पर देखते हैं one plus four is equal to blanks. देखते हैं कि किस तरीके से अभी जो बड़ा नंबर है वो माइंड में रखते हैं, number four, one finger up करो, फोर के बाद आता है फाइव, फोर के बाद आता है five. So write here number five. Next four plus two is equal to how many? पहले हम बड़ा नंबर देखते हैं, बड़ा नंबर हुआ सेवन, फिर टू फिंगर अप करते हैं, सेवन के बाद काउंटिंग करते हैं, सेवन के बाद हो जाता है eight, nine. So write here number nine. Next two plus three is equal to how many? Three number को हम माइंड में रखते हैं क्योंकि वो बड़ा नंबर है। टू फिंगर अप करो, थ्री के बाद काउंटिंग करते हैं, थ्री के बाद काउंटिंग करो four five. So write here number five. Next five plus two is equal to how many? Which number is bigger number? Five number is bigger number. Two finger up करो, फाइव के बाद काउंटिंग करते हैं, सिक्स सेवन, कितना हुआ? Seven. So write here number seven. चलो नेक्स्ट देखते हैं, one plus three is equal to blanks. अभी वन प्लस थ्री कितना होता है वो हमें देखना है। बड़ा नंबर माइंड में रखो, वन फिंगर अप करो क्योंकि नंबर वन है, So four के बाद आता है, सॉरी थ्री के बाद आता है फोर, थ्री के बाद आता है फोर। तो यहाँ पर क्या लिखना है आपको? Number four, number four. Okay, now see next, four, two plus four is equal to how many? पहले फोर नंबर माइंड में रखते हैं, टू फिंगर अप करते हैं, four, five, six. So write here number six, write here number six. Okay, next three plus three is equal to how many? Three को माइंड में रखते हैं, थ्री फिंगर अप करते हैं, थ्री के बाद four, five and six. So write here number six. चलो आगे के देखते हैं। Eight plus one is equal to how many? So eight को माइंड पे रखो, वन फिंगर अप करो, फिर एट और nine. So write here number nine. Four plus five is equal to how many? Five को माइंड पे रखते हैं, फोर फिंगर अप करते हैं, फाइव, फाइव के बाद काउंटिंग करेंगे six, seven, eight and nine. So write here number nine. See next, seven plus one is equal to how many? Seven plus one पूछा है तो सेवन हम माइंड में रखते हैं और फिर क्या करते हैं, वन फिंगर अप करते हैं, seven and eight. So write here number eight. Six plus three is equal to how many? Six plus three is equal to how many? तो सिक्स को हम पहले माइंड में रखते हैं, थ्री फिंगर अप करते हैं, six, seven, eight, nine. So write here number nine. See next, three plus five is equal to how many? Five बड़ा नंबर है वो माइंड में रखते हैं, थ्री फिंगर अप करते हैं, five, six, seven and eight. So write here number eight. Seven plus three is equal to how many? Seven को माइंड पे रखते हैं, थ्री फिंगर अप करेंगे, seven, eight, nine and ten. So write here number ten. बच्चों अभी ये काउंटिंग सबको आ गया ना? एडिशन बाय काउंटिंग फॉरवर्ड, ये हम फिंगर की मदद से काउंट कर सकते हैं। ओके बच्चों, सभी को समझ में आया? ओके, अगला हम अगली वीडियो में देखेंगे।